Good morning students, welcome to online classes provided by MDN Public School Kalayat. First of all मैं आप सभी विद्यार्थी और स्टाफ को भी यह बधाई देना चाहता हूं कि जैसे कि आज हमारे ऑनलाइन परीक्षा का फर्स्ट डे था और जितने भी विद्यार्थियों ने परीक्षा दी है उनकी संख्या लगभग 1500, तो ये भी एक अच्छा अच्छा श्रेय है हमारे स्कूल MDN स्कूल के कलायत के लिए कि कम लगभग 1500 स्टूडेंट्स ने एग्ज़ाम दिया है ऑनलाइन। तो मैं बच्चों का भी धन्यवाद करता हूं जिन्होंने अपनी मेहनत लगन से एग्ज़ाम को दिया है। भी बच्चे इससे पता क्या लगता है कि विद्यार्थी भी अलर्ट हैं स्टडी को लेकर, कि उनको पता लग गया कि इम्पोर्टेंस ऑफ स्टडी क्या है, कि स्टडी का कितना महत्वपूर्ण रोल है। तो आज हम प्लस टू हिस्ट्री लेक्चर 11 में पढ़ेंगे explanation in the objective question. Bharat में मुगल वंश की स्थापना कब हुई बेटा? भारत में मुगल वंश की स्थापना 1526 में। मुगल शब्द की उत्पत्ति किससे बताई थी बेटा? मंगोल। किससे बताई थी? मंगोल। ऐसे ऐसे क्वेश्चन तो पहले ही हमें एग्जाम से पहले ही याद होना चाहिए जब हम आपको लॉन्ग करवाते हैं। मुगल शासक श्रम को क्या कहते थे? तैमूरी वंशज कहते किस मानते थे। बाबर का जन्म स्थान कौन सा है बेटा? फरगाना। हुमायूं को बाहर से बाहर किसने निकाला? हुमायूं को भारत से बाहर शेरशाह सूरी ने निकाला। अकबर का जन्म कब और कहाँ हुआ? अकबर का जन्म 1542 ईस्वी में सिंध के पास अमरकोट नामक स्थान पर हुआ। हुमायूं की मृत्यु के समय अकबर कहाँ पर था? हुमायूं की मृत्यु के समय अकबर पंजाब के कलानौर नामक स्थान पर था। अकबर ने तीर्थ यात्रा कर जजिया कर कब उठाया? कब उठाया बेटा बताओ? 1564। अकबर ने तीर्थ यात्रा कर पंद्रह ईस्वी में तथा जजिया कर पंद्रह ईस्वी में हटाया। 1611 में शादी के बाद जहांगीर ने मेहरुन्निसा को क्या नाम दिया? क्या नाम दिया बेटा? नूर जहां। खुर्रम की शाहजहां की उपाधि किसने और क्यों दी? खुर्रम को शाहजहां की उपाधि जहांगीर ने मेवाड़ विजय के उपलक्ष्य में दी थी। औरंगजेब का शासनकाल कब से कब तक का था? औरंगजेब के शासनकाल सोलह से लेकर बेटा 1707 ईस्वी तक था। कई बार क्वेश्चन पूछ लेता है कि औरंगजेब की मृत्यु कब हुई? कब हुई बेटा? 1707। उत्तर मुगल काल का समय क्या था? 1707 से लेकर अठारह ईस्वी तक। नादिर शाह ने भारत पर कब आक्रमण किया? बहुत वेरी इंपॉर्टेंट है। 1739 में नाइन्थ क्लास में भी क्वेश्चन पूछा जाता है बहुत बार। ये आक्रमण मोहम्मद शाह को पराजित कर दिया था। अंतिम मुगल सम्राट की मृत्यु कब हुई? अंतिम मुगल सम्राट कौन थे? बहादुर शाह जफर। कहाँ भेज दिया गया था उनको? रंगून। कब बेटा? 1862, 1862 में। मुगल काल में इतिवृत्त कहाँ रचे गए? मुगल काल में इतिवृत्त शाही के दरबार, संरक्षण व किताब खाना में रचे गए। हुमायूं नामा किसकी रचना है? हुमायूं नामा गुलबदन बेगम की रचना है। अकबरनामा का लेखक कौन है? अबुल फजल। अबुल फजल कौन है बेटा? अकबरनामा का लेखक।
शाहजहांनामा किसकी रचना है? शाहजहांनामा अब्दुल हमीद लाहौरी की रचना है। मोहम्मद काजिम की रचना का नाम लिखे। मोहम्मद काजिम की रचना आलमगीर नामा है। तुजक ए जहांगीरी या जहांगीर नामा का लेखक कौन है? स्वयं जहांगीर। मुगल काल में दरबारी भाषा कौन सी थी? फारसी। महाभारत का फारसी भाषा में अनुवाद किस नाम से हुआ? रमजनामा। पांडुलिपियों का लेखन स्थल क्या कहलाता है? किताब खाना। अकबर के समय में लेखन को सर्वाधिक पसंद की जाने वाली ऐसी शैली का नाम क्या था? शैली का नाम क्या था बेटा? नस्तलिक। अकबर ने मोहम्मद हुसैन को क्या खिताब दिया? अकबर ने मोहम्मद हुसैन को क्या खिताब दिया? जरीन कलम। ईरानी दरबार का सबसे अधिक चर्चित चित्रकार कौन था? विहजाद। अकबरनामा व बादशाहनामा में लगभग कितने चित्र हैं? लगभग बेटा 150 से अधिक चित्र हैं। अबुल फजल ने अकबरनामा कब लिखा? 1589 में से 1602 के बीच। मुगल काल के इतिवृत्त के अनुवाद का कार्य किस संस्थान द्वारा करवाया गया? मुगल काल के जो इतिवृत्त के अनुवाद का कार्य है एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल 1784 द्वारा करवाया गया। अकबरनामा का सबसे अच्छा अंग्रेजी अनुवाद किसे माना जाता है? अकबरनामा का सबसे अच्छा अंग्रेजी अनुवाद हेनरी बेवरिज को माना जाता है। जितने भी इसके आज वेरी शॉर्ट क्वेश्चन है कंप्लीट हो जाएंगे वो आज देखते हैं, तो आप सभी विद्यार्थी इसको अच्छे से रीड भी करें। मुगल राज्य को दैवीय राज्य सर्वप्रथम किसने वर्णित किया? अबुल फजल ने। किसने बेटा? अबुल फजल ने। चित्रकारों ने मुगल के राज्य को दैवीय राज्य कैसे स्पष्ट किया? विशेष प्रधान मंडल में दिखाया, जैसे कि देवता को दिखाते हैं। अकबर ने अपनी सारी जनता को एक जैसा स्वीकार करते हुए, जो अकबर था उसने सारी जनता को एक जैसा स्वीकार करते हुए कौन सी नीति अपनाई? कौन सी थी बेटा? सुलह कुल। कौन सी नीति थी? सुलह कुल। इसका लोगों को न्याय की जंजीर किसे, किसी शासक ने लगवाई? जहांगीर ने। आगरा शहर की नींव कब और किसने रखी? आगरा शहर की नींव सिकंदर लोदी ने 1504 में। आगरा का लाल किला किसने बनवाया? अकबर ने। आप ये क्वेश्चन ध्यान से देखें सभी विद्यार्थी, आगरा का लाल किला, कभी आप दिल्ली का रेड फोर्ट समझे, आगरा में भी लाल किला है, किसने बनवाया? अकबर में। और जो दिल्ली में वो किसने बनवाया था Red Fort? Any students? Fatehpur Sikri मुगलों की राजधानी कब बनी? फतेहपुर सीकरी मुगलों की राजधानी 1570 से 1585 तक ईस्वी तक रही। जहांगीर की मनपसंद जगह कौन सी थी? लाहौर। कल भी लॉन्ग क्वेश्चन ही पढ़ा था। शाहजहां की दिल्ली को क्या नाम दिया? शाहजहानाबाद। शाहजहां के काल में अभिवादन में कौन से नए तरीके जुड़े थे? तस्लीम, जमीबोस। मुगल शासकों द्वारा प्रातःकाल जनता को दर्शन देने की प्रजा क्या कहलाती थी?
जरोखा। क्या कहलाती थी? जरोखा। मुगल शाही दरबार में कौन सा ईरानी त्योहार धूमधाम से मनाया जाता था? नौराज। कौन सा बेटा? नौराज। मयूर सिंहासन को कौन लूट कर ले गया? जब मयूर शासन था उसको कौन लूट कर ले गया बेटा? नादिर शाह। कौन ले गया? नादिर शाह। अब क्वेश्चन पूछा जाता है कि आपसे पूछ लेते हैं, चलो हमने इतने क्वेश्चन पढ़ लिए, बताएगा कोई भी स्टूडेंट नादिर शाह ने भारत पर आक्रमण कब किया? सभी चुप बैठ गए क्या नहीं? इसका मतलब क्या है बेटा कि आप लोग ध्यान से नहीं सुनते? 1739 में। कब? 1739 में। शाही परिवार के अतिरिक्त अन्य लोगों ने मुगल दरबार की सर्वोच्च पदवी कौन सी थी? आसफ खां। कौन सी थी? मुगल शासकों से मिलने के लिए दी जाने वाली भेंट क्या कहलाती थी? मुगल शासकों से मिलने के लिए मिलने वाली भेंट नजराना कहलाती थी। हरम का शाब्दिक अर्थ क्या है? पवित्र स्थान। मुगल काल में राजनीति में महिलाओं की शुरुआत किससे हुई? मुगल काल में राजनीति में महिलाओं की शुरुआत नूरजहां से हुई। किस राजपूत शासक ने मुगलों में वैवाहिक संबंधों की शुरुआत की? आमेर के राजा बिहारीमल ने मुगलों के वैवाहिक संबंधों की शुरुआत की। मुगल काल में दरबार की कार्रवाई को किस नाम से दर्ज किया जाता था? अखबारात व दरबार ए मुल्ला। मुगल काल में प्रांत को क्या कहते थे? मुगल काल में प्रांत को बेटा सूबा कहा जाता था। क्या कहते थे? सूबा। आगे क्वेश्चन आता है, इसका मुखिया कौन होता था? सूबे का मुखिया क्या है? सूबे से क्या बना? सूबेदार। That's clear. Now next question is, प्रांत की इकाई सरकार के मुखिया को क्या कहा जाता था? मुगल काल में प्रांत की प्रशासनिक इकाई सरकार के मुखिया को फौजदार कहलाता था। क्या कहलाता था बेटा? फौजदार। मुगलों में ईरान के बीच झगड़े की जड़ कौन सा शहर था? कंधार। दोनों देशों के बीच जब झगड़ा होता था कोई ना कोई रीजन भी तो रहा होगा बेटा। कंधार। कंधार मुगलों के हाथ से अंतिम बार कब निकला? 1649 में। मुगल काल में मक्का व मदीना की साम्राज्य का हिस्सा थे? मुगल काल में मक्का व मदीना तुर्की साम्राज्य, ऑटोमन साम्राज्य का हिस्सा थे। अकबर के दरबार में पहला जेसुइट मिशन कब बना? 1580 से बयासी में। अकबर ने अपने बेटे मुराद का मुराद का शिक्षक किसे नियुक्त किया? फादर मानसेरेंट को। अकबर ने इबादत खान की स्थापना कब व कहाँ की? पंद्रह सौ पचहत्तर ईस्वी में फतेहपुर सीकरी में। मनसबदारों की भर्ती कौन करता है? कौन करता है बेटा? स्वयं सम्राट। कौन करता है? स्वयं सम्राट करता है। मनसबदारी की भर्ती संबंधी रिकॉर्ड को क्या कहा जाता था? उसे हकीकत कहा जाता था। क्या कहा जाता था? हकीकत। मनसबदारों की कितनी श्रेणियां थी? अबुल फजल के अनुसार मनसबदारों की साठ श्रेणियां थी, परंतु वास्तविक श्रेणियां तैतीस चौंतीस के ऊपर नहीं थी।
मनसबदारी प्रणाली किसने शुरू की थी? मनसबदारी प्रणाली अकबर ने आरंभ की थी। सबसे बड़ा मनसबदार पद कितने सैनिकों पर था? दस हज़ार सैनिकों पर। किन सम्राटों की चित्रकला में रुचि थी? अकबर तथा जहांगीर के। किन सम्राटों की, कितने सम्राट थे जिनकी चित्रकला में रुचि थी? अकबर तथा जहांगीर की। बाबर ने हेरात में क्या देखा था? बाबर ने हेरात में ईरानी चित्रकला के नमूने देखे। हमजनामा को चित्रित करने का काम पर कब किया गया बेटा? हमजनामा को चित्रित करने का काम अकबर के समय में पूरा हुआ। किसके समय में? अकबर के। भारत संबंधी वृत्तांत में कौन सी यात्रा का वर्णन किया है? जहांगीर के समय में चित्रकला उन्नत अवस्था में थी। अंग्रेज़ यात्री सर टॉमस रो। कौन थे बेटा? Sir Thomas Roe. Thank you, have a good day. जैसा कि आपको पता है लेसन चला हुआ है, वेरी इंपॉर्टेंट है, मैंने बहुत बार बता दिया है आपको Mughal kings courts and the chronicles. तो ये लेक्चर इलेवन था, इसमें सारे के सारे ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन पढ़े गए हैं। ये लेसन बिल्कुल ही है, डन हो गया है। Thank you, have a good day.